नमस्कार, हम भजना जानकी तेलिविजेंस है, आए स्राबन महीना के दोसर का सुमारिश और जगह जगह महादेब बाबा के मंदीर में अभी दर्शन करव वालासर के भीर लागल छे मान्याता होई छे कि शावन मास में सुमबारी के दीन भरेक महादेब मंदीर में जाके लोग जर्शन करी छथीन, सही छथीन और उनकर फूल, बेलपत्र और जल चरह होई छथीन और क्या मान्ता होई छे कि घर पड़ी बार सुखी शंपन रही छे ओनाई ते अभी के बाबाध्हाम जे पुरा दुनिया में पर्शलित छे बाबाध्हाम के भीषीन दिखावई अपने के बहुत ज़्यादा इथान भीर भार सब छे ओनाई ते नेपाल के राजधानी दमनेकी फाउड़ कि खावा जागाल दी आध मनकटते दर्संघ करे बला सबके सुबस प्रके रोधा अते रोधा रोधा होते वे भी लोग लाइन मेरा करके दर्संघ करे आई छाथीनि शावन महीना के सूंबारी लोग यशामन करी छाथीनिन और हरेक जकी छीज सावन मही महिना में जब शुरुवाते महिना से सुल्तान गंज से लख कानबर उठाका जल बोईच करके बावाधाम तक पैदल अपने के जाई छथीन और वे ठामन चल चरहवी छथीन वनाई ते वो ढांक बम होई छे जह दांक बम अपने के कहीं भी उत्य दूर के रस्ता में नहीं ब बावाधाम में यते कश्ट सही करके उपासना करी छथीन की महाद्य भगवान के खुस करके लागे शावन महिना में पूरा दुनिया में अपने के परचली थे बावाधाम वह ठामन सुल्तान गंज से जल बोईच करके लोग पैदल पाउंक पैदल अपने के जाई छथीन और चरहवी छथीन हाद्य बाबा के खुस करेगे प्रियास करी छथीन